हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी को बहुत बहुत गुड विशेस। आपने रिसेंटली अगर JAIIB के पेपर को पास किया है और अब आप CAIIB पेपर को अंडरटेक करना चाहते हैं, इस वीडियो लेसन में हम डिस्कस करेंगे वो स्ट्रेटेजी जिसके चलते, जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो ऐसी पॉसिबिलिटी है कि आपको CAIIB Exam में बार बार अपीयर ना होना पड़े और सिंगल अटेम्प्ट में आप इस एग्ज़ाम को पास कर जाओ। तो चलो शुरू करते हैं उस स्ट्रेटेजी को, अंडरस्टैंड करते हैं स्ट्रेटेजी को। सबसे पहले CAIIB में पेपर्स कौन-कौन से हैं। फ्रेंड्स, CAIIB में हमारे पास पांच डिफरेंट पेपर्स हैं, जिसमें से सबसे पहला पेपर हमारा है Advanced Bank Management. सो इसके 32 चैप्टर्स हैं और इसका एग्ज़ाम 24 Nov 2024 को है। EBM के चार डिफरेंट मॉड्यूल्स हैं, जिसमें स्टैटिस्टिक्स है, क्रेडिट मैनेजमेंट है, HRM है और कंप्लायंस है। यानी चार इसके पार्ट हैं, चार के चार इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट हमारा पेपर है Bank Financial Management. इसमें 31 चैप्टर्स हैं। इसका एग्जाम 1 दिसंबर 2024 को है। इसके चार मॉड्यूल्स के अंदर सबसे पहले मॉड्यूल के अंदर फॉरेन एक्सचेंज है डिटेल में, देन रिस्क मैनेजमेंट है, देन ट्रेजरी मैनेजमेंट है। तो ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं Bank Financial Management के। हमारा तीसरा जो पेपर है वो है advanced business and financial management. तो इसके 25 चैप्टर्स हैं। इसका एग्जाम 8 दिसंबर 2024 को है। इसमें बिजनेस एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट को लेकर के एडवांस्ड फंडामेंटल्स हैं, तो जो क्वाइट इंटरेस्टिंग हैं और यूजफुल हैं। हमारा चौथा पेपर है banking regulation and business law. So इसमें 34 चैप्टर्स हैं। इसका एग्जाम 14 दिसंबर 2024 को है। Banking regulation and business law वो पेपर है जो JAIIB से उठा करके CAIIB में डाल दिया। JAIIB में इसका नाम था legal and regulatory aspects of banking और यहाँ पे इसका नाम बना दिया banking regulations and business law, लेकिन थोड़ी एक्स्ट्रा डिटेल्स के साथ।
इन चार पेपर्स के अलावा जो कंपलसरी पेपर्स हैं, हमारे पास पांच पे पेपर है, एक पांच में से कोई एक ऑप्शनल पेपर, यानी वहाँ हमने चूज़ करना है कि हम किस पेपर को करना चाहते हैं। तो हमारे पास वहाँ पे पांच ऑप्शंस हैं। रूरल बैंकिंग है, एचआरएम है, आईटी एंड डिजिटल बैंकिंग है, रिस्क मैनेजमेंट है, सेंट्रल बैंकिंग है। इनमें से जब हम चूज़ करेंगे कि किसको हमें ऑप्ट करना चाहिए तो केयरफुली आपको ऑप्ट करना है। रूरल बैंकिंग उन स्टूडेंट्स को ज़्यादा सूट करेगा जो आरआरबीज़ में, कोऑपरेटिव बैंकों में ऑलरेडी काम कर रहे हैं और उनका एग्रीकल्चर बैकग्राउंड है एकेडमिकली, तो उनको ये पेपर काफ़ी सूट करेगा। एचआरएम उन स्टूडेंट्स को ज़्यादा सूट करेगा जिनका जो बैकग्राउंड है एमबीए में या उनके पोस्ट ग्रेजुएशन में या ग्रेजुएशन में, अगर उनका एचआरएम बैकग्राउंड रहा है तो उनके लिए यह काफ़ी यूज़फुल पेपर है। और जो बैंकों के अंदर एचआरएम डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं उनके लिए भी ये रेलेवेंट है। आईटी एंड डिजिटल बैंकिंग उन स्टूडेंट्स के लिए रेलेवेंट है जो स्टूडेंट्स अपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर टेक कर चुके हों। रिस्क मैनेजमेंट वो पेपर है तो जिसका तकरीबन 50 से लेकर 60% सिलेबस बीएफएम के सिलेबस के साथ कॉमन है। अगर आप बीएफएम के पेपर को अच्छे से कर लेते हो, बहुत अच्छे से, तो ये लेके चलें कि रिस्क मैनेजमेंट का आपका मोर देन 50% सिलेबस ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है इस पेपर को ऑप्ट करने के लिए। सेंट्रल बैंकिंग में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड एक्ट हैं, रूल्स, रेगुलेशंस, उनकी पॉलिसी है, तो काफ़ी सारे एस्पेक्ट्स हैं जो इस पेपर में कवर होते हैं। आप इनमें से जिस भी पेपर को चूज़ करना चाहो चूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ही बात का ध्यान रखना है, तो that should be according to your interest. अब हम बात करते हैं पासिंग क्राइटेरिया इस एग्ज़ाम के लिए क्या रहेगा। पासिंग क्राइटेरिया आपको सभी पेपर्स में पेपर को पास करना है और हमारे पास दो डिफरेंट ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन है कि आप हर एक पेपर में से कम से कम 50 मार्क्स स्कोर करें out of total 100, so in each paper. Second option हमारे पास जो ऑल्टरनेटिव है वो है कि आप सिंगल अटेम्प्ट में पांचों पेपर में बैठें।
कम से कम 250 मार्क्स को ऑब्टेन करें और हर एक पेपर के अंदर 45 से नीचे आपके मार्क्स नहीं होने चाहिए। तो ये तीन कंडीशंस रहेंगी। <clears throat> पहली कंडीशन, आपकी अटेम्प्ट सिंगल अटेम्प्ट होनी चाहिए, यानी पांचों पेपर में आप एक ही बार में कर रहे होंगे। एग्रीगेट मिनिमम स्कोर 250 होना चाहिए और पर पेपर यानी हर एक पेपर में 45 मार्क्स आपको ऑब्टेन करने होंगे। टाइम लिमिट आपके पास तीन साल का रहता है। कब से? जब आपने रजिस्ट्रेशन करवाना है फर्स्ट अटेम्प्ट से, और उसके लिए आपको पांच अटेम्प्ट्स मिलेंगे, यानी तीन साल आपको टोटल मिलेंगे, जिसमें पांच बार आपको मौका मिलेगा। और ये ज़रूरी नहीं कि ये लगातार हो, इन कंटिन्यूएशन। तो any time five attempts you can go for. अब एग्जामिनेशन का जो ड्यूरेशन है वो टू आवर्स का है। एग्जामिनेशन का जो पैटर्न रहता है वो hundred objective type question almost hundred marks के रहते हैं, और इन क्वेश्चंस के अंदर हमारे पास नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके अलावा multiple choice multiple statement questions पूछे जाते हैं, केस स्टडीज़ के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको पैटर्न रहता है अब पेपर का। अपडेट्स IIBF आपसे एक्सपेक्ट करता है कि जब आप नवंबर एग्जाम में अपीयर हो रहे हो तो जो कुछ भी अपडेट हुआ सिलेबस में अप टू जून, तो वो आपको प्रिपेयर करना है, यानी नवंबर एग्जाम के लिए जून तक के अपडेट्स हमें प्रिपेयर करने होंगे। अब क्वेश्चन का फोकस कहाँ पे रहेगा? सो क्वेश्चन में हमारे लेवल ऑफ नॉलेज को टेस्ट किया जाएगा। इसके अलावा कंसेप्चुअल क्लैरिटी इसमें JAIIB के मुकाबले में ज़्यादा टेस्ट किया जाएगा। Analytical and logical level compare to JAIIB यहाँ पे ज़्यादा टेस्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो फोकस रहेगा वो केवल नॉलेज को ग्रहण करना नहीं है कि हमें वो आता है या नहीं आता है, रादर हम उसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं, उसको यूज़ कैसे कर सकते हैं, वो हमारे लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और उसी लिए वो multiple choice multiple statement questions और काफ़ी सारे केस स्टडी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। यानी यहाँ पे आपको डिटेल्ड केस स्टडीज़ को अच्छे से करने की ज़रूरत पड़ेगी कंसेप्चुअल क्लैरिटी के बाद। फ्रेंड्स, इस सारी प्रिपरेशन में हम आपकी हेल्प कैसे करेंगे और हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। सो सबसे पहले हम आपको हेल्प कैसे करेंगे।
फ्रेंड्स, यूट्यूब के ऊपर हम फ्री क्लासेस कंडक्ट करते हैं जो बेस बिल्डिंग क्लासेस होती हैं। ये डेली क्लास होती है, फोर पेपर जो आपके कंपलसरी पेपर्स हैं उनके लिए। इसमें हम chapter wise concepts and questions को डिस्कस करते हैं। नंबर टू, वीकली बेसिस के ऊपर हम मैराथन क्लासेस एमसीक्यूज की कंडक्ट करते हैं, जिसमें आपको प्रैक्टिस के लिए बहुत सारा अपॉर्चुनिटी मिलता है। तो ये भी हमारी क्लासेस फ्री रहती हैं। एग्ज़ाम के जस्ट पास जा करके one month before date of exam हम रिवीजन की क्लासेस करते हैं एंड ऑल फ्री, ये भी मैराथन क्लासेस होती हैं। तो अगर आप इन क्लासेस को अटेंड करते हो, जो आपको ज़रूर अटेंड करने चाहिए, तो काफ़ी बेनिफिट इन क्लासेस से आपको मिलेगा। तो वो बेनिफिट लेने के लिए you must join these classes. और अगर आपको पूरा सिलेबस कवर करना है हमारी गाइडेंस के अंदर, तो इट इज़ बेटर कि आप हमारे best quality low priced video lessons को यूज़ करें और हमारे पीडीएफ क्वेश्चन बैंक को या हमारी जो वीडियो लेसन्स हैं केस स्टडीज़ के, उनको आप यूज़ करें, तो दैट इज़ एडवाइजेबल और वो शुरू से ही आपको ले लेना चाहिए। बिकॉज जब आप पॉकेट से थोड़ा पैसा स्पेंड करते हैं तो आपकी जो सेंसेरिटी है टूवर्ड्स दैट वो इम्प्रूव कर जाती है। इसीलिए जो कुछ फ्री में है उसको आप अवेल करें, वो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलाएगा, लेकिन उसको पे करिए, परचेज करके कोर्सेज को शुरू कर लीजिए। और ये मिलेंगे कहाँ पे? सो, हमारे recorded video lessons case studies के लिए, कॉन्सेप्ट्स के लिए एंड पीडीएफ क्वेश्चन बैंक, ये हमारी वेबसाइट के कोर्सेज पेज के ऊपर मिल जाएगा। सो, हमारी वेबसाइट के कोर्सेज पेज में जाइए, वहाँ पे सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे और इसका लिंक हम कमेंट बॉक्स में भी प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारी वेबसाइट में आपको हमारी ऐप का लिंक भी मिल जाएगा, तो ये कोर्सेज आप हमारी ऐप के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमारे टीचर्स कौन होंगे? सो हमारे यहाँ से आपको जो हेल्प कर रहे होंगे, गाइड कर रहे होंगे, वो कौन लोग होंगे? So friend, we are a team of highly experienced, qualified, energetic teachers, जिनमें हमारे पास यंग टीचर्स भी हैं। मोर देन टेन लाख स्टूडेंट्स को ऑलरेडी हम सर्व कर चुके हैं सिंस 1993। हमारी टीम को लीड कर रहे हैं तूर सर, सपोर्ट कर रहे हैं Kamal sir, Monica madam and Vinayak sir. अगर आप इनकी क्वालिफिकेशंस को देखेंगे तो कितनी रेलेवेंट क्वालिफिकेशंस इनकी हैं, तो दैट मीन आपको बेस्ट टीचिंग ये सारी की सारी हमारी टीम करवा रही होगी। सो, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे उस स्ट्रेटेजी को जो हमारे काम आने वाली है ड्यूरिंग प्रेपरेशन।
ये स्ट्रेटेजी हमारी गारंटीड पास के लिए स्ट्रेटेजी है। सो, जब हम कहते हैं गारंटीड पास, वो भी सिंगल अटेम्प्ट में, तो सिंगल अटेम्प्ट को हम इस प्रकार से नहीं देखते कि पांचों पेपर आपने एक बार पास कर लिए। रादर हम इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि आपको किसी भी पेपर को दोबारा से प्रिपेयर नहीं करना पड़े। यानी आप अगर दो पेपर पहले करना चाहते हैं, दो पेपर की अच्छी प्रिपरेशन करिए और प्रिपरेशन के बाद अपीयर होइए, पास करिए, ताकि दोबारा उनमें आपको अपीयर नहीं होना चाहिए। इससे हमारा टाइम, हमारी एफर्ट बहुत हद तक बच जाती है। सो गारंटेड पास के लिए आपको क्या करना होगा, जैसा मैंने पहले कहा, इस एग्ज़ाम का जो फोकस है वो कॉन्सेप्ट्स के ऊपर है। सो आपको टोटल कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए और ये क्लैरिटी आपको हमारे वीडियो लेसन्स प्रोवाइड कर देते हैं, तो वहाँ पे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। देन आपको लेटेस्ट अपडेटेड स्टडी किट्स ही यूज़ करने हैं। जैसा मैंने कहा, आपको जून तक के जो अपडेट्स हैं आपके कोर्स में होने चाहिए। देन आपको ये मिलेंगे कहाँ पे, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि ये आपको मिलेंगे हमारी वेबसाइट से और हमारी ऐप से, <clears throat> तो वहाँ आप इनको यूज़ कर सकते हैं। अब टाइम इनपुट आपका क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, अब से लेके एग्ज़ाम तक, यानी फोर टू फाइव मंथ्स आपके एग्ज़ाम तक हैं, तो एवरेज आपकी जो स्टडी है डेली वो फोर टू फाइव आवर्स होनी चाहिए। क्योंकि जब हम कंपेयर करते हैं CAIIB के एग्ज़ाम को टू JAIIB, तो ये रिलेटिवली थोड़ा टफ एग्ज़ाम है। तो इसीलिए इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए we have to put an extra effort, we have to spend more time. अगर आपको लगता है कि आपके पास ये टाइम अवेलेबल नहीं है, आप चार पाँच घंटे नहीं स्पेंड कर सकते, तो it is better instead of appearing in all the papers in one go, आप दो पेपर्स या तीन पेपर में एक बार अपीयर हों, क्योंकि आपको अल्टीमेटली फाइव अटेम्प्ट्स मिलने वाली हैं तीन साल के अंदर। तो इसीलिए अपने अटेम्प्ट्स को वेस्ट मत करें, अपने पैसे को वेस्ट मत करें। Just appear in say two papers at a time, उनके लिए अच्छी प्रेपरेशन करें और उनको पास कर जाएं। और इतना टाइम स्पेंड करना ये डेफिनेटली बहुत यूज़फुल है, क्योंकि जब आप CAIIB पास कर जाएंगे तो आपको इसके फाइनेंशियल गेन्स हैं उनकी, उनके लिए इंक्रीमेंट की फॉर्म में, प्रमोशन में वेटेज आपको मिलता है, और इसके अलावा डे टू डे वर्किंग आपकी जो है बैंकिंग के अंदर, उसमें आप कम मिस्टेक्स करेंगे because you understand the fundas.
तो ये हो गया हमारा स्टडीज़, लेकिन स्टडीज़ अकेले काफ़ी नहीं है। तो हमने जब स्टडी करनी है तो हमने हैंड रिटन नोट्स प्रिपेयर करने हैं, बिकॉज जब आप हैंड रिटन नोट्स प्रिपेयर करते हैं तो आपका जो फंडास है, आपका जो कॉन्सेप्ट है, उसमें बहुत क्लैरिटी आ जाती है, आपका माइंड एप्लीकेशन होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये मिस्टेक करते हैं कि वो पीडीएफ के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं। सो पीडीएफ के ऊपर डिपेंडेंट ना हो करके जब आप हैंड रिटन नोट्स प्रिपेयर करेंगे तो सर्टनली आपका रिजल्ट ऑल टुगेदर डिफरेंट होगा। तो for better result prepare hand written notes. आप टेक्स्ट से भी प्रिपेयर कर सकते हैं, वीडियो लेसन देख करके भी प्रिपेयर कर सकते हैं। बेटर ये रहेगा कि आप वीडियो लेसन देख करके इनको प्रिपेयर करें। देन प्रैक्टिस करें एमसीक्यूज़ को, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को और केस स्टडीज़ को। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर पाएंगे उतने कंसेप्ट आपके और क्लियर होंगे और उसके बाद एग्जाम के अंदर पेपर में क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाए आप सभी क्वेश्चन को आसानी से हैंडल कर सकेंगे। और ये भी आपको हमारी वेबसाइट से और हमारे ऐप से मिल जाएंगे। देन जब पेपर के पास आपने रिवीजन करना है तो रिवीजन आपने कभी भी वीडियो लेसन से या बुक से नहीं करना है। आपने रिवीजन करना है अपने उन नोट्स से जो आपने हैंड रिटन नोट्स प्रिपेयर किए हैं, and that would be your best preparation. तो अगर आप इस प्रकार की स्ट्रेटेजी को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली पेपर में पास होना किसी भी प्रकार से डिफिकल्ट नहीं है। फ्रेंड्स, आई एम श्योर इस वीडियो के कंटेंट आपको यूज़फुल लगेंगे। तो अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि जब आप लाइक करते हैं तो यूट्यूब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए और बहुत सारे स्टूडेंट्स को इस वीडियो को दिखाता है। इसके लिंक को आप शेयर कर लें ताकि आपके दूसरे साथी भी इसका बेनिफिट ले सकें। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी जो फ्री क्लासेस कंडक्ट करते हैं वो आप बहुत सारे मिस कर रहे होंगे। तो चैनल को इमीडिएटली सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन ज़रूर पुश कर लेना ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशंस ऑन टाइम मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे हम हमारी फ्री क्लासेस में। अब आपके लिए इस सेशन को हम वाइंड अप करते हैं। Thank you and all the very best.